अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही हेल्दी और tasty सी रेसिपी जिसका नाम है आलू पालक के पराठे। इन्हें आप चाहें तो ब्रेकफास्ट में यूज़ कर सकते हैं, अपने बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बच्चे इसे शौक़ से खाएंगे। और अगर आपको ये प्रॉब्लम है कि आपके बच्चे पालक नहीं खाते तो फिर आपकी प्रॉब्लम यहाँ सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं रेसिपी। अब एक सॉस पैन में पानी ले लीजिए, जैसे ही उसमें उबाल आए इसमें डाल दीजिए पालक के पत्ते। डंठल का इस्तेमाल मत कीजिएगा। हाई फ्लेम पर सिर्फ एक मिनट के लिए आपने इसे पकाना है। बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो फिर जो पालक का हरा रंग है वो थोड़ा सा डल हो जाता है। एक मिनट बाद आप इसे निकाल लीजिए और बर्फ़ के ठंडे पानी में फ़ौरन ही डाल दीजिए। अब इसे एक मिनट के लिए ठंडे पानी में रहने दीजिए, फिर निकाल कर मिक्सी के जार में डालिए और उसका पेस्ट बनाकर इसे साइड में रख लीजिए। अब मसाला तैयार करते हैं, जिसके लिए मैंने लिए सात से आठ लहसुन की कलियाँ, चार से पाँच हरी मिर्चें, एक टीस्पून मैंने यहाँ ज़ीरा लिया है। गैस का फ्लेम लो से मीडियम की तरफ है और अब मैं इसे ड्राई रोस्ट कर लूँगी। जैसे ही इस पर हल्के निशान आते हैं इसका पेस्ट बना के साइड में रख देंगे। अब यहाँ मैंने चार से पाँच उबले हुए आलू को ग्रेट कर लिया, उसे मैं एक बर्तन में डाल दूँगी। उसमें ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पर पालक का प्यूरे जो हमने बनाया था और जो लहसुन, हरी मिर्च और ज़ीरे का पेस्ट बनाया वो भी डाल देंगे। वन फोर्थ कप हमने डाल देना है हरा धनिया, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा और फिर आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो इसमें अमचूर पाउडर, चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आटा। यहाँ गेहूं का आटा लिया है मैंने, तीन कप टोटल इस्तेमाल किए, पर मैंने सारे एक साथ नहीं डाले, हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे गूंदते जाएंगे। इतना गूंदेंगे कि जो आटा है वो एक सॉफ्ट सा हो, बहुत ज़्यादा हार्ड ना हो। बिल्कुल एंड में मैंने थोड़ा सा पानी इस्तेमाल किया और इसे मिक्स करके रख दिया। अब इसे दस मिनट के लिए हम कवर करके रख देंगे और फिर दस मिनट बाद इस पे डाल दीजिएगा एक टेबलस्पून तेल और इसे एक मिनट के लिए दोबारा गूंद लीजिएगा कि जो आटा है वो चिकना हो जाए, सॉफ्ट हो जाए और फिर आप इसका पेड़ा बना लीजिएगा। यहाँ आपने एक बड़े साइज़ का पेड़ा बनाना है, जैसा कि आप पराठे के लिए बनाते हैं, और फिर आप इसे बेल लीजिए। यहाँ सबसे पहले आटा डस्ट कर लेंगे हम, उस पर लोई को रख कर हाथों की मदद से आप जितना बड़ा कर सकते हैं उतना कर लीजिए। चाहें तो आप यहाँ पर बेलन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस पर डाल दीजिएगा दो से तीन ड्रॉप तेल के, और तेल का ड्रॉप डालने के बाद इसे सब तरफ लगा लीजिए, इवनली स्प्रेड कर लीजिए और फिर आप इसे चौकोन शेप दे दीजिए, स्क्वायर। आप चाहें तो रेक्टेंगल भी बना सकते हैं या आप नॉर्मली ऐसे भी बना सकते हैं राउंड शेप में। तो यहाँ पर मैंने इसे स्क्वायर शेप दे दिया। आटा डस्ट कर लूँगी और फिर मैं इसे बेल लूँगी।
तो ये एक हमारा बड़ा सा paratha बन जाता है। अब जब ये paratha बन जाए तो आप फिर इसे सेक लीजिएगा। बहुत ही tasty और हेल्दी paratha है, बहुत अच्छा लगता है खाने में और बच्चे भी इसे एंजॉय करेंगे। इसे आप डाल दीजिए पैन में, जैसे ही पैन हल्का गर्म हो और मीडियम फ्लेम पर ही आप इसे दोनों तरफ से पका लीजिए कि ये इस पर अच्छे से गोल्डन से स्पॉट्स आ जाएं। दोनों तरफ पहले आप सेकिएगा और जब हल्का सा स्पॉट आने लग जाए उसके बाद इस पे डाल दीजिएगा तेल और इसे फ्लिप कर दीजिए। पलटने के बाद दूसरी सरफेस पर भी थोड़ा तेल लगा लीजिए और फिर आप इसे दोनों तरफ से पलटते हुए जब तक कि ये अच्छी तरीके से गोल्डन ना हो जाए सब तरफ से, आपने इसे पका लेना है मीडियम फ्लेम पर। और ये बहुत ही tasty से और सॉफ्ट से हमारे आलू पालक के पराठे जो है वो बनकर तैयार हो गए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा। और ये जो पराठे हैं ना, जिन पेरेंट्स की, जिन माओं की ये प्रॉब्लम होती है कि उनके बच्चे palak नहीं खाते, उनके लिए ये बेटर ऑप्शन है अपने बच्चों को palak खिलाने का। रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो Subscribe ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि लेटेस्ट आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द अज जल्द पहुंच सके। और ऐसे ही एक और मज़ेदार पराठे की रेसिपी जो है मटर गाजर का paratha, वो आप अगर चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिए और उसे भी देख लीजिए और लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।